नमस्कार, आप जुड़े हैं हमारे साथ CNBC Awaaz पर, जहां पर हम आपके लिए लेकर आए हैं ये खास प्रोग्राम दिल्ली से। यहां पर millets एंड मेज की कॉन्फ्रेंस है, जहां पर काफी सारी कॉन्वर्सेशन हो रही है कि किस तरह से इसकी प्रोडक्शन, प्रोडक्टिविटी बढ़ाई जाए, बाजार में किस तरह की यहां पर मांग है और क्या किस तरह के चैलेंजेस और अपॉर्चुनिटीज यहां पर हैं। मेरे साथ बहुत ही खास मेहमान जुड़ रहे हैं, अतुल चतुर्वेदी श्री रेणुका शुगर से, साथ ही संजीव अस्थाना है पतंजलि से और सुमित गुप्ता यहां पर मैकडोनल्ड पेल्स ग्लोबल से। आप सभी का कार्यक्रम में बहुत स्वागत है। अतुल जी, आपसे यहां पर शुरुआत करना चाहेंगे और जहां तक मक्के की बात है, बाजार को ये चीज तो समझ में आ गई है कि भाव थोड़े से ऊपर हैं और वो इसलिए क्योंकि अब यहां पर पोल्ट्री फीड के साथ साथ फ्यूल में इसका इस्तेमाल होने वाला है। हमने देखा है जिस तरह के प्राइसेस सरकार ने अनाउंस किए हैं वो काफी लुक्रेटिव भी हैं, लेकिन ओवरऑल इकोनॉमिक्स अगर हम यहां पर मक्के की देखें तो वो आप कैसे देखते हैं?
देखिए, हम लोगों का एक रफ कैलकुलेशन है कि मक्के का हिंदुस्तान में प्रोडक्शन आज की तारीख में तकरीबन 30 मिलियन टन के आसपास है। जो पोल्ट्री इंडस्ट्री है उसको मिनिमम 15 से 16 मिलियन टन चाहिए, स्टार्च इंडस्ट्री को 5 मिलियन टन चाहिए और कैटल फीड इंडस्ट्री को भी 5-6 मिलियन टन चाहिए। इसके अलावा फूड हुआ और एथेनॉल हुआ, ये सब चीज़ों के लिए तो मैं समझता हूँ आज की तारीख में जो इसकी अवेलेबिलिटी है डेफिनेटली वो कम है और वो रिफ्लेक्ट कर रही है बाजारों में कि आज जो तेईस चौबीस रुपए की रेंज में आज मक्का मिल रहा है, जिससे कि गवर्नमेंट को एथेनॉल के प्राइस में भी थोड़ा इजाफा करना पड़ा जिससे कि वो वायबल हो। तो मैं समझता हूँ कहीं ना कहीं अपने लोगों को ये चैलेंज तो प्रोडक्टिविटी का करना पड़ेगा। और यहाँ आज कन्वेंशन में बातें भी हो रही थी कि हिंदुस्तान को जेनेटिकली मॉडिफाइड सीड इसमें इंट्रोड्यूस करना चाहिए। जब तक ये नहीं सब चीजें करेंगे तो मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में मक्के के दाम हो सकता है खाने के हिसाब से भी काफी महंगे हो जाएं। और एक और अजीब बात निकल के आ रही है कि आज millets जो हैं वो गरीब आदमी का खाना समझा जाता है, पर आज उसके दाम देखिए गेहूं चावल से ज्यादा हो गए हैं, तो गरीब आदमियों की रेंज से बाहर जाता जा रहा है।
<laughs> जी हाँ, तो एब्सोल्युटली जो बहुत ही बेसिक कमोडिटीज एक टाइम पर हुआ करती थी, जैसे कि मक्का और रागी, बाजरा जैसी चीजें, उनके भाव यहाँ पर काफी बढ़ते हुए नजर आए हैं और इकोनॉमिक्स थोड़ी सी एज ऑफ now set होती हुई नजर आ रही। लेकिन संजीव जी, यही सवाल आपसे भी पहले पूछना चाहेंगे, कैसे देखते हैं आप as a company, as a corporate मक्का और millets दोनों को ही यहाँ पर, और as a portfolio within the company आप इसको क्या जगह दे रहे हैं?
मनीषा जी, देखिए, कॉन्फ्रेंस का एक बहुत ही रेलेवेंट अहम मुद्दा है और जैसा अभी बताया अतुल जी ने कि डिमांड मक्के का जो है बराबर बढ़ता जा रहा है और एक प्रकार से डिफरेंट यूसेजेस हैं, चाहे food, feed, poultry, ethanol, energy, नए नए यूसेजेस उसके उभर के आ रहे हैं। तो एक जो स्ट्रक्चरल डेफिसिट देश में दिख रहा है कि हमारा जो प्रोडक्शन वर्सेस डिमांड, उसमें बहुत फर्क है।
तो पहले मैं मक्के का जो विषय है उसको एक प्रकार से बोलना चाहूंगा। तो सरकार के सामने कई ऑप्शंस हैं और जो कि सरकार, इंडस्ट्री और एकेडमिया और रिसर्च इंस्टीट्यूशन को साथ में कार्य करना पड़ेगा। पहला ये है कि कैसे प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी को बढ़ाया जाए, वो ओवरनाइट कोई सक्सेस मिलने का नहीं है। तो सोल्यूशंस कई हो सकते हैं, चाहे आप जमीन को ज्यादा अट्रैक्टिव MSP करें, कुछ प्राइस सपोर्ट सिस्टम हो, वायबिलिटी गैप फंडिंग हो, इंडस्ट्री का ज्यादा एक तरीके से रुझान डोमेस्टिक प्रोडक्शन से खरीदना पड़े, चाहे आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट साइड में एक रियायत करें कि मतलब इंपोर्ट्स इजीली हो सके। लेकिन मेरा सुझाव सरकार को एक ही रहेगा कि हम लोग को एक लिबरल माइंडसेट के साथ कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट को ज्यादा लिबरलाइज करना चाहिए। हम लोगों को एक प्रकार से जीएम के ऊपर एक देश के लिए बहुत अहम सवाल भी है, तो एक कंसेंसस बनाना चाहिए कि किस प्रकार से जीएम के क्रॉप का प्रोडक्शन कैसे हम ला सकें, जीएम का इंपोर्ट्स यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकें। एक इसके ऊपर मतलब विचार करना बहुत आवश्यक है। और तीसरा जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि जो कंपीटिंग क्रॉप्स हैं उसके हिसाब से किस प्रकार से आप मेज को ज्यादा सपोर्ट करके एक मक्के की बढ़ावत कर सके, बढ़ा सकें उसका कंजम्पशन। और millet के बारे में मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि आपने सही बोला कि millet के भाव ज्यादा बढ़ गए कंपेयर टू वीट और राइस, लेकिन अगर जो 2023 का एक जो मोमेंटम बिल्ड किया सरकार के पहल ने कि ईयर ऑफ millet डिक्लेयर किया, उसका डिमांड बढ़ा, बड़े बड़े कंपनीज आए, हम लोगों ने पतंजलि ने बहुत कार्य किया उसके ऊपर, millets के ऊपर, और हम लोग कमिटेड हैं क्योंकि पतंजलि आप जानती हैं एज अ कंपनी कमिटेड है हेल्थ, न्यूट्रिशन, वेलनेस, योगा के ऊपर, तो हम लोगों ने काफी कार्य किया है। लेकिन मैं ये कहूंगा कि 2023 का जो एक मोमेंटम बना था, जो एक प्रकार से नैरेटिव बिल्ड हुआ था, उसको रोका ना जाए, उसको तीन चार साल तक बराबर करते रहे। जैसे आज आपने ये शो में आप आई, आपने इसको एक बिल्डअप कर रही हैं, तो मेरा विचार यही है कि इंडस्ट्री और सब लोग रहेंगे साथ में, तो डिमांड बहुत है, सप्लाई चेन हम लोग को बिल्डअप करना है, प्रोडक्शन को सेट राइट करना है और किसानों की आय बढ़नी है। अगर ये दो मुद्दे हम लोग देख सकते हैं कि किसान की आय बढ़े और डिमांड और सप्लाई चेन ठीक बैठे, तो ये दोनों इंडस्ट्रीज पॉइज्ड हैं फॉर एक बहुत बृहद पैमाने पे इनका ग्रोथ हो सकता है और ये सरकारी सिस्टम के लिए, देश के लिए और पूरे इकोसिस्टम के लिए बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकते हैं।
एब्सोल्युटली। सुमित, आपसे भी जानना चाहेंगे, जब जहां तक ग्लोबल मूवमेंट की बात आती है इन दोनों ही सेक्टर्स के लिए, आप वहां पे क्या ट्रेंड्स पिक होता हुआ देख रहे हैं?
हाँ Manisha ji, first thank you very much इस सेशन के लिए। मक्का एक इंटरनेशनल कमोडिटी है। अगर हम हिस्टोरिकली देखें तो मक्का ग्रोथ के साथ रिलेटेड है। अगर किसी भी कंट्री को ग्रो करना है, मैं आपको यहाँ चाइना का एग्जांपल दूंगा। 2008 में चाइना की जो सोयाबीन की कंजम्पशन 30 मिलियन टन थी, और मक्का की कंजम्पशन डेढ़ सौ मिलियन टन के आसपास थी। लेकिन उनका जीडीपी जब आठ परसेंट पे ग्रो हुआ तो मक्का का कंजम्पशन बारह परसेंट पे ग्रो हुआ। आज india को अगर आठ परसेंट पे ग्रो करना है और उसका मतलब क्या है, लोगों के पास ज्यादा पैसे होंगे खर्चने के लिए, वो ज्यादा एनिमल प्रोटीन कंज्यूम करेंगे और फूड और फ्यूल की डिबेट आएगी तो एथेनॉल के अंदर, क्योंकि ऑयल ज्यादा इस्तेमाल होगा तो ब्लेंडिंग में आपको ज्यादा एथेनॉल भी चाहिए। Keeping all this three factors into consideration, आप ये देखें कि maize comes at the core of all three. जब आप कोर पे हैं और आपको आठ से दस परसेंट जीडीपी के साथ आठ से दस परसेंट आपकी सप्लाई बढ़ानी है, दैट मीन्स ढाई से तीन मिलियन टन की आपको सप्लाई हर साल बढ़ानी है। ढाई से तीन मिलियन की अगर आपको सप्लाई बढ़ानी है, आइदर आप एरिया से बढ़ाएंगे और यील्ड से। एरिया अगर आपको बढ़ाना है उसका चांस बहुत कम है क्योंकि बाकी सब कंपीटिंग क्रॉप्स का सर ने जैसे मेंशन किया प्राइस बहुत अच्छा है, तो आपके पास केवल यील्ड ही एक सोल्यूशन बचता है। यील्ड में जीएमओ। और दूसरा सोल्यूशन ये है कि ये एक इंटरनेशनली लिंक कमोडिटी है, तो गवर्नमेंट को जो टीआरक्यू है they should link it to the market कि if market goes above a certain price then it should be automatically allowed to import. Government का काम फार्मर को प्रोटेक्ट करना है millets और मेज में, that they can do on the lower side through MSP and not opening TRQs to a certain point. परंतु उसके बाद इसको इंटरनेशनल मार्केट से लिंक करके सप्लाई डोमेस्टिक मार्केट में अवेलेबिलिटी बढ़ाने की जरूरत है। और ग्लोबल मार्केट में सफिशिएंट स्टॉक अवेलेबल है मक्का, millet के नहीं मक्का के, जिनको हम डोमेस्टिक india में लाके इसकी सप्लाई को बढ़ा सकते हैं और इंडस्ट्री की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। मैं एक पॉइंट और बोलना चाहूंगा कि मक्का अगर ग्रो करना है, देखिए स्टार्च इंडस्ट्री डायरेक्टली इकोनॉमी के साथ रिलेटेड है, pharma industry, textile, confectionery, pharma, everybody is dependent on starch industry. अगर कई बार क्या होता है, जब आपके पास रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी कम होती है तो इंडस्ट्री नई कैपेसिटी नहीं लाती है, तो we are doing injustice with the consumer of the country जब हम उसको ऑप्शन ही नहीं दे रहे हैं कि वो ज्यादा कंज्यूम कर सके। तो मेरे हिसाब से ये इंटरनेशनली लिंक्ड होना चाहिए और बहुत अपॉर्चुनिटी है।
<laughs> ऑलराइट, जी हाँ, जहां तक मक्के की यहाँ पर बात है, और अतुल जी आपसे फिर इसके ऊपर आना चाहूंगी क्योंकि सरकार ने काफी पुश किया है इसको एथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए। अब किसान सिर्फ अन्नदाता नहीं ऊर्जादाता भी है, ये एक बहुत ही बड़ा पिच है यहाँ पर, और मक्का इसके बिल्कुल कोर में कहीं ना कहीं है क्योंकि चीनी को तो हमने थोड़ा सा पीछे खींच लिया है। तो अब मक्के को लेकर आगे जाकर काफी सारे इफ्स एंड बट्स हैं कि सरकार की नीति चेंज तो नहीं हो जाएगी, काफी लोगों ने यहाँ पर कैपेसिटीज भी लगाई हैं, मक्का उगाना अगर किसान शुरू कर दें तो उसकी डिमांड निकल के नहीं आ, मतलब कहीं गायब तो नहीं हो जाएगी। तो काफी सारे इफ्स एंड बट्स हैं, इन सबको एज एन इंडस्ट्री कैसे टैकल कर रहे हैं?
देखिए, हम लोग तो शुगर इंडस्ट्री वाले हैं, बहुत काफी कुछ हम लोग सीरियसली डिबेट कर रहे थे कि क्यों ना इसको डबल फीड वाली अपनी डिस्टिलरीज को बना दें, डुअल फीड स्टॉक वाली।
पर एक चीज जो सामने निकल के आ रही है कि मक्का भी जो आता है वो खरीफ में आता है और उसी समय गन्ना भी आता है। तो अगर दोनों ही फीड स्टॉक एक ही पीरियड में आ रहे हैं तो या तो अपने को मक्का खरीद के रखना पड़ेगा, तो that will create a lot of problem as far as ब्याज इज कंसर्न। तो मेरा तो ये मानना है कि मक्का बहुत ज्यादा हिंदुस्तान में एथेनॉल में डाइवर्ट हो, एज ऑफ टुडे वो थोड़ा एक चैलेंज रहेगा। आने वाले दिनों में अगर अपने यहाँ मतलब आज जो 30 मिलियन टन के आसपास है ये 40-45 मिलियन हो जाता है तो डेफिनेटली प्रॉफिटेबल रहेगा। बट इसके साथ साथ ये भी जरूरी है कि जो आज सब्सिडी देनी पड़ रही है गवर्नमेंट को, आज जैसे जूस का एथेनॉल हुआ या इसका, ये सब के दाम साठ रुपए या उससे कम में है। आज मक्के के दाम बहत्तर रुपए है। सो दैट मीन्स कि कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को वो पिंच हो रहा है। आज मक्का देखिए MSP से कहीं ऊंचा बिक रहा है। तो जब तक प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ेगी ओवरऑल नहीं, तो ये एक चैलेंज ही रहेगा। वो इकोसिस्टम आज डेवलप नहीं है, उसको डेवलप होना पड़ेगा।
होना पड़ेगा। जी हाँ, और वो ओवरनाइट यहाँ पर होने की जरूरत भी नहीं हो, हो भी नहीं पाएगा यहाँ पर। संजीव जी, क्विकली आपसे जानना चाहेंगे, सप्लाई चेन को लेकर जिस तरह की इश्यूज हैं, एज अ कॉर्पोरेट आप उसे कैसे फेस करते हैं, जहां तक सिर्फ मक्के की बात है?
Uh, मैं सिर्फ मक्के की ही बात करूंगा क्योंकि सप्लाई चेन का इश्यूज क्या है कि देखिए सप्लाई चेन तो एक इंटीग्रेटेड तरीके से देखना चाहिए कि जिसमें हम लोग का किसानों का प्रोडक्शन है, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर है और सपोर्ट्स है। इंफ्रास्ट्रक्चर आ रहा है, जैसे कोऑपरेटिव लेवल पे वेयर हाउसेस बन रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर के वेयर हाउस बन रहे हैं, वो कार्य हो रहा है। लेकिन अभी भी वो सीमलेस इंटीग्रेशन जिस प्रकार से होना चाहिए, जैसे स्पेशली जो जहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर कम डेवलप्ड है, जैसे मैं बोलूंगा कि बिहार को एक स्पेसिफिक स्तर पे कि जो ड्राइंग फैसिलिटीज हैं, एफ्लाटॉक्सिन का पोस्ट हार्वेस्ट का बात हुई थी, आज काफी चर्चा हुई थी कि एफ्लाटॉक्सिन बढ़ जाता है, उसमें पोस्ट हार्वेस्ट अगर हम एक्टिविटीज करेंगे तो उसको मॉइस्चर को इमीडिएटली कंट्रोल में लाके एफ्लाटॉक्सिन भी कंट्रोल हो सकता है। उस पर अभी काफी कार्य होना है और उसमें इंडस्ट्री को और सरकार को भी एक प्रकार से सपोर्ट करके अगर वो बिल्ड करेंगे तो मेरे को लगता है ये सबके लिए एक लाभ का लाभदायक होगा, इंडस्ट्री के लिए, किसानों के लिए और सरकार के लिए भी, क्योंकि वो एक इंडस्ट्री का पूरा एक इकोसिस्टम डेवलप होगा जिससे एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा और काफी उससे फायदा होगा।
ऑलराइट, तो यानी कि नीतियां तो यहाँ पर बना ली गई हैं, लेकिन बहुत ज्यादा यहाँ पर बैक ट्रैक करके और बैकवे से यहाँ पर काम करने की जरूरत है, जहां तक मक्के से एथेनॉल बनाने की बात की जा रही है। रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, जब लौटेंगे तो बात यहाँ पर करेंगे millets की, क्योंकि ये एक और इंपॉर्टेंट मुद्दा है, सरकार ने इसे काफी पुश किया है। यहाँ पर किस तरह की स्थिति है बताएंगे आपको। नमस्कार, आपका स्वागत है और बात अब हम millets की करेंगे, जिसे श्री अन्न का दर्जा दिया गया है और अब तो इसे कोर सीरियल से हटाकर न्यूट्री सीरियल्स भी कहा गया है। तो क्लियरली काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पर millets को दी जाने लगी है। किस तरह की डिमांड, किस तरह की प्रोडक्शन आप यहाँ पर होता हुआ देख रहे हैं और आपको लगता है कि इवन एज भाव यहाँ पर बढ़े हैं उसके बावजूद ये ट्रेंड फैड इन वोग रहेगा?
देखिए, millets हम लोगों ने बचपन से जो सुना है और देखा है वो मोटा अनाज कहा जाता था, पर आज की तारीख में न्यूट्रा न्यूट्रा क्या आपने वर्ड बोला, न्यूट्रीसीरियल होने के नाते आज उसका दाम अपने गेहूं चावल से ऊपर हो गया है।
सीरियल, न्यूट्रा सीरियल,
तो मैं समझता हूँ धीरे धीरे ये अपने आम आदमी की पहुंच से बाहर होता जा रहा है। Definitely last year was the international year of the millets, तो उससे थ्रस्ट तो हिंदुस्तान में जबरदस्त मिला है और मार्केटिंग भी बहुत जबरदस्त हुई है और बहुत सारे कॉर्पोरेट्स भी इसमें बैंडवैगन में जुड़ गए हैं। तो मैं समझता हूँ इसकी डिमांड तो बढ़ती रहेगी। और जहां तक प्रोडक्शन का सवाल है, आज भी मैं समझता हूँ तेरह सवा तेरह मिलियन टन से ज्यादा प्रोडक्शन नहीं है। तो मतलब अपने दो तीन सालों में ये गेहूं और चावल को रिप्लेस कर दे मेजरली, वो मुझे थोड़ा शक दिखता है।
और जहां तक प्रोडक्टिविटी की कंसर्न्स है, वो भी शायद एक रीजन है जिसकी वजह से किसान इसी तरफ फिलहाल अभी जा नहीं रहे हैं, क्योंकि बहुत पैसा बनता हुआ नहीं दिखता। लेकिन एज अ कॉर्पोरेट अपने पोर्टफोलियो में अब आप millets कैसा देखते हैं? आ, सभी लोग यहाँ पर बिस्किट्स, कुकीज, आटा, नूडल्स, पास्ता सब millets का खा रहे हैं।
आ, बिल्कुल सही है मनीषा जी, और ये इंटरनेशनल ईयर ऑफ millets के बाद एक मेन स्ट्रीम हुआ है। आ, बड़े कंपनीज भी आए हैं, बहुत स्टार्टअप्स आए हैं। और मैं बताऊं आपको, सिर्फ ये स्टार्टअप्स और बड़े कंपनीज का अभी से नहीं, जैसे जौ है फॉर एग्जांपल बार्ले, उसका ये मॉल्ट मेकिंग में और उसका बोथ फूड और बियर के कंजम्पशन में बहुत डिमांड है। आज से नहीं, मेरे को ध्यान है कि बीसों साल से ये चला आ रहा है। तो इसमें थोड़ा सा ये एक इश्यू तो है, मेरे को लगता है कि millets का डिमांड बहुत हाई रहेगा और प्रोडक्शन किसी कारणवश थोड़ा फ्लैट है, तो उस पर काफी कार्य होना है और इस समय अधिक समय लेना उसके ऊपर उचित नहीं है। लेकिन सिर्फ इतना बोलना चाहूंगा कि अगर millet का मोमेंटम मत खत्म होने दीजिए। पिछले साल एक बहुत अच्छा एक तरीके से मोमेंटम बना, उसको अगर हम चार पांच साल बढ़ा के रखेंगे, इंडस्ट्री और किसान और सरकार उसके पीछे सपोर्टेड रहेगी, तो ये डेफिनेटली आप देखेंगे कि इसका ग्रोथ होगा और एक पूरी नई इंडस्ट्री उभर के आएगी जो कि हेल्दी भी है, सस्टेनेबल भी है, क्योंकि ड्राई लैंड फार्मिंग का पूरा ग्रोथ होती है। तो बिल्कुल विन विन एक प्रकार से क्रॉप है जिसके ऊपर हम लोग को सबको फोकस करके बढ़ाते रहना चाहिए।
एब्सोल्युटली। सुमित, आप कैसे देखते हैं millets की economy as of now?
Very interesting question. अगर आप millets देखें, कौन किसान उगाता है? आज देश का जो सबसे मार्जिनल किसान है जिसके पास पानी नहीं है, वो millet लगवाता है। तो इसका मतलब है millet के जो अच्छे भाव हुए हैं, अच्छा अपॉर्चुनिटी, मार्केट एक्सेस हुआ है, उसका डायरेक्ट रूरल इकोनॉमी को बहुत फायदा पहुंचा है और उस इकोनॉमी को, उस किसान को जिसके पास आज तक कोई भी सोर्स इनकम का नहीं था, उसके कारण उसका लाइफ ट्रांसफॉर्म हुआ है मार्केट के अंदर। और इसको हमको एक पॉजिटिव बेनिफिट के तौर पे देखना चाहिए, क्योंकि जब भी कोई भी क्रॉप कॉमर्शियल होती है तब किसान का रुझान बढ़ता है। अब हमको ये देखना है कि हम इसको यील्ड में और प्रोडक्शन में कैसे ट्रांसलेट करते हैं। उसके लिए भारत की इरिगेटेड लैंड को millets के अंडर आना पड़ेगा। बट क्या वीट की जो यील्ड है साढ़े तीन की, उसको हम millet से आज जो एक टन पर हेक्टेयर की यील्ड है उससे मैच कर पाएंगे। तो पूरा सवाल इसका जवाब टेक्नोलॉजी के अंदर है कि किसान कितना, गवर्नमेंट कितना एक्सटेंशन एक्टिविटी करती है, कितना टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करती है, जिससे ओवरऑल बेनिफिट पूरी इकोनॉमी को पहुंचे। Thank you.
Well absolutely millets of course यहाँ पर एक काफी बड़ी चर्चा है, सस्टेनेबल भी है, सरकार का पुश भी है, सब्सिडीज भी है, सनराइज सेक्टर की तरफ इसे यहाँ पर देखा जाता है, आगे जाके अपॉर्चुनिटीज भी काफी ह्यूज हैं और जैसे कहा गया कि अगर सपोर्ट एंड हैंड होल्डिंग यहाँ पर लगातार रही तो अच्छा खासी यहाँ पर तेजी देखने को मिलेगी भी। अतुल जी, संजीव जी, uh, बहुत शुक्रिया सुमित साथ जुड़ने के लिए और इसी के साथ फिलहाल इतना ही समय है, लेकिन आप बने रहिए CNBC Awaaz पर।